नमस्कार आप देखरें नियूस प्यार और महीं विक्रान बीते एक सिप्तंबर को हुए गांधी मिदान थाना छेत में लूट मामल में पटना पूलीस को अर्म काम्याभी मिलिए आपको बता दें कि इस मामले में एसेस्पी उपेंदर शर्मा ने खुलासा करते हुए क्या उसके थर्ड फ्रोर पर एक स्टील इंडस्ट्री है उसका ऑफिस है वहां पर अग्यात अपराजियों द्वारा घटना किया गया है और लगभग 57 लाक रुपे के लूट किया गया है को इन्फी इन्फॉरमेशन जिस तरीके से मेरे पास आया था उसी इन्फॉरमेशन के आने के साथ ही हम लोगों को संभu हुआ कि यह लूट की घटना तो नहीं है मेरे पास सातवज्चे शाम में कॉल आया है क्उल आने के बाद हमको एक नंबर मिलता है और नंबर जो उस ओफिस के caretaker हैं उनसे बात करने की लिए हम लोग उतको contact करते हैं तो contact किया गया तो हमने contact के माध्यम से पता किया तो उन्होंने कहा कि यस घटना तो घटी है क्वेस्चन काउंटर क्वेस्चन में लेट क्यूं बताए पुलिस को ऐसे कौन बताता है थाना में क्यूं नहीं गए और हमको तीसरा आदमी से फोन क्यूं आ रहा है कुछ संतोस पर जवाब नहीं मिला लेकिन चुकी इतनी बड़ी घटना थी 57 लाग की लूट की बात है और वहां इतना पैसा होना स्वभाविक भी है यहां बहुत सारे बिजनस इंटर्पाइज़ें यहां इतना पैसा होता है तो फिर हम लों मौके पर गए थे साधे में गए पर जाने के दौरान हम लोगों को यह एसास हुआ कि यहां पर कोई भी आदमी किसी ओफिस में आएगा और ऐसी घटना करके चला जाएगा और किसी को पता नहीं चलेगा ऐसा असम्हव है लेकिन जैसा कि सुछना हम लोगों मिल रहे थे हम आछी मांग से चल रहे थे और दौटा का लेट हो गया था हम लोगोंने में अख्सपेक्ट किया काक्यों दिन अफायर होगा और योज आएसे करने में चुकि कर्मी थे यह दोनों डोनों पिर अपने मालिक से बात करेंगे, नेंगे और यहार को नहीं होता है, और लेकिन हम लोग अपनों संधान कर दिये हैं, हम लोग फिर CCTV फोटेजेस देखते हैं, तो उसे बहुत सरा चीज क्लियर होता है, जब सुचना दी गई थी हम लोगों को तो लूट का जो तरीका था उस पे भी हम लोगों को भारी संदे हुआ था बताया गया था कि अग्यात अपराद करमी लगभग तीन पचास में ऑफिस में घुसते हैं कैसे घुसते हैं ये जो आदमी है जिसका नाम है रवी भासकर ये तगादा करके पटना के बिने बिने च्छेत्रों से पैसा ले के आया है और अंदर घुसा है और जैसे घुसता है तो उसके पीठ के पीछे तीन लोग इसको धक्का देके और अफिस में घुस जाते हैं और आप प्रत्याश्य तुरुप से जैसा है कि एक सराब का बोतल उनके पास होता है उसको खिड़की वे फोड़ते हैं और सराब इसकी दे पर डाल देते हैं अब बोलते हैं पैसा दे तो ने तो आग लगा दे है इसने पैसा दे देता है और फिर वो लोग चले आते हैं यह पूछने पर कि तुम बाहर निकल के हल्ला काहीं नहीं किया तो इसने कहा है चुकी बिहार ना शराब बंदी है तो बाहर निकलते तो पुलिस हमको धर लेती तो अपने आप में अजीब टाइप का यह जो घट पर लिंग में आते हैं जिस वक्ति यह तगादा करके लेकर गुस्ता है इसका उनको पहले से पता था कि कम यह आने वाला है इसका स्कूटी अंदर जाता है और अपराधी पैदल पीछे आते हैं अपराधी हवाई चपल पहने हुए हैं लोगर पहने हुए टीशट पहने कि सीडी के रास्ते अपराधी आते हैं किसी तरह का फोर्स एंट्री नहीं है दिखाई तेरा आराम से अफिस पर गुषते हैं और सबसे बड़ी बात है घटना करने के बाद घटना करने के बाद बिना किसी दबाव के आराम से निकलते हैं पैदल बिना किसी हड़वडाहट सब्सक्राइब कर दोड़ा देगा आदमी विल्डिंग से बहुत साय लोग दोड़ा के पकड़ सकते हैं तो इन सब पुष्ट हो गए तक हो नहीं है लेकिन फिर हम लोगों को कि अबने कुसह किया नहीं कि अमने संधान की आइई उससे पस्ठ है किखेल अंदर का ही है तो फिर कल अफायार हुआ हुआ तो दो तो से तीन घंटा लगा इसको ब्रेक करने में कल दो पहर का एफ आयार है रात में बारा बजे उने बुला कि सर हम ही कर आये थे अपने दोस्त को बुला के और हम लोग यह स्वांग रचे थे और पैसा मेरे पास है तो 40 लाख रुपया इसको मिला लगबग 15 लाख रुपया व यह रेली गाउं के एंटी पीजिताना का रेली गाउं है वहां कर रहने वाला है बीएड किया हुआ व्यक्ति है नौकरी नहीं करता है तयारी करने की बात करता है दिमाग से तेज है जो दूसरा सहयोगी इसका है ऑफिस में अपराद में नहीं श्रीकांद सर्मा है यह स्पोर्ट नहीं हुई तो चुकि लूट तो थी नहीं अंदर की बात ती और क्याश का बिलिंग होता है तो हो सकता है कि अफिया करने वाले ने सोचा हो कि यह नहीं किया जाए लेकि इस बार चुकि पुर्णविर्ति हुई घटना की फिया और इस तरह से इसका उद्भेद कर लिए थे अलाकि इसके पहले का तो तो कयास की बात है लेकिन हम लों को जो सुचना है लगबग 40 रुपे इस इस ऑफिस का बिजनस काफी वरियद है और फैक्टरी है तो एक दिन में अगर इसके पर 57 लाक रुपए है तो समझ सकते कि महीने बर में कितना पैसा आता होगा कि यहां काम करता है पिछले सल फरवरी से यहां काम करता है यह राकिश भासकर देए रही बाशकर ठोश पर है test अए पोष्ट तोड़ी है मंतले की इसे ही है तो आपने सुना है साथ वर पे काहा है कि अंकीत मेंटर एंड प्रावेट लिमिटर दुर्गापूर के जो कमपणी है उसके कर्मी से लूट हुआ था जो कि वह स्वयम इस मामले में समलिपता था उन्हेंने खुद इस लूट की घटना को अंजाद दिया था तो ऐसा ही तमाम खब्रों से अब्डेट हैंने के लिए अमने चैनल को सब्सक्राइब करें तब तक के लिए मुझे दिए इजाज़त समस्कार